नमस्कार दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं कौंच बीज पाउडर के बारे में इसके फायदे जानेंगे और इसे किस परकार से लेना चाहिए कब तक इसका इस्तमाल करना चाहिए किनको इसका इस्तमाल करना चाहिए किनको नहीं करना चाहिए इन सभी बातों को भी इस वीड और दोस्तो ये बहुत ही लापदाएक पाउडर है जिसके वारे में आज मैं आपको इस वीडियो में पूरी पूरी जानकारी देने वाला हूँ तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इसके यूजिस के साथ इसके फाइदे क्या क्या हैं दोस्तो इसका इस्तमाल शीगर पतन की प काम हो जाता है जिसकी वजह से उसका पार्टनर पूरा संतुष्ट नहीं हो पाता है यानि कि वो पूरी तरह से काम नहीं कर पाता है एक या दो मिनट में ही उसका काम हो जाता है तो उस टाइम को बढ़ाने के लिए कौँच बीच का उपयोग किया जाता है कौँच बीच प नपुन सक्ता की प्रॉब्लम में भी किया जाता है दोस्तों नपुन सक्ता में क्या होता है कि उस इंसान का लिंग खड़ा ही नहीं होता है मतलब कि हलका फुलका खड़ा होता है लेकिन इतना खड़ा नहीं होता है कि वो संभोग कर सके जिसकी वज़े से वो कभी पिता नहीं बन पाता है तो ऐसी गंबीर समस्या के लिए भी इसका उप्योग किया जाता है और जिन लोगों ने अपने लिंग की नसों को खराब कर लिया है हस्त मैथून करके या फिर किसी और वज़े से भी लिंग की नसे को बढ़ाना जैसे कि आप इस पर भी देख सकते हैं लिखा हुआ है दोस्तों यह देखिए helpful in enhancing sexual power यह अपकी sexual power को बढ़ाएगा और improved quality quality of semen because of its grow heavy and virotia of road properties ठीक है तो इसका इस्तमाल दोस्तों सीमन को गाड़ा करने के लिए भी क्या जाता है यानि कि वीरे जिन लोगों का पतला होता है बिलकुल ही उसमें शुक्राणों की कमी होती है बहुत ज्यादा जिसकी बज़े से उन्हें pregnancy करने में दिक्कत आती है यानि कि वो पिता नहीं बन पाते हैं शुक्राणों की भी इसको लिया जाता है इसको लेने से शुकुराणों की जो quantity होगी वो बढ़ने शुरू हो जाएगी और आप जल्द से जल्द पिता बन पाएंगे और और ये योन इक्षा को भी बढ़ाता है जैसे कि जिसका किसी का मन नहीं होता है संभो करने का उस problem को भी ये ठीक करता है यानि कि ये पुर्षों में होने वाली हर प्रकार की sexual problem को गुपत बिमारियों को ये ठीक करता है और इसका बहुत ही बढ़िया result देखा गया है तो दोस्तो अगर आप इसको लेना चाते हो तो आप description में जाके link पे click करके भी इसको खरीच सकते हो और जो screen पर जो number आप देख हो और दोस्तो इसकी dose की बात कर लेती है इसको लेना कैसे है दोस्तो इसको इसको साफ साफ लिखा हुआ है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे दो से 5 ग्राम लेना है once or twice a day दिन में एक बार भी ले सकते हैं अगर ज्यादा problems है तो तो उसमें आप दो बार भी ले सकते हैं प दोस्तो इसका कोई भी नुकसान ने क्योंकि बिल्कुल आयरवेज देखें बिल्कुल सेफ है तो दोस्तों उमीद करता हूं आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जुरू कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूलेगा धन्यवाद